ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, बॉलीवुड और क्रिएटिविटी ये दोनों ही एक दूसरे से एग्जैक्टली अपोजिट बात है। इन दोनों का दूर दूर तक भी एक दूसरे से कोई कनेक्शन नहीं है। बॉलीवुड से क्रिएटिविटी की या हमें कुछ नया देखने को मिलेगा ऐसी अपेक्षा करना, ये ऐसा है जैसे रात्रि को सूर्य देखने को मिलेगा ऐसी अपेक्षा करना। <laughs> जैसे रात्रि को सूर्य देखने को मिलेगा या हम सूर्य प्रकाश देख पाएंगे ऐसी अपेक्षा करना मूर्खतापूर्ण है, वैसे ही बॉलीवुड से क्रिएटिविटी की अपेक्षा करना उससे भी ज़्यादा मूर्खतापूर्ण है। अभी अभी मैंने Laal Singh Chaddha का Official Trailer देखा, वाईकॉम एटीन स्टूडियोज़ पर इसे रिलीज़ किया गया है। Trailer की शुरुआत से हम देख सकते हैं कि ये सीन टू सीन रीमेक है। शुरुआत में हम देखते हैं कि वो जो पक्षी का पंख है वो फिल्म का लीड कैरेक्टर, यहाँ पर Laal Singh Chaddha का कैरेक्टर है, उसके पास आकर गिरता है, बिल्कुल फॉरेस्ट गंप की तरह। और उसके बाद में इस मुख्य पात्र की बचपन से जर्नी हमें दिखाई जाती है, बिल्कुल मूल फिल्म की ही तरह। मुख्य पात्र का दिव्यांग होना, उसके बाद में वो भाग लाल भाग वाला डायलॉग, और उसके बाद में फिर वो लीड कैरेक्टर भागते ही जाता है, फिर उसे कोई पकड़ नहीं पाता। और उसके बाद उसका आर्मी में जाना, आ, वहाँ पर जैसे मूल फिल्म में हमने देखा है कि फॉरेस्ट गंप किस प्रकार से पूरी लगन से अपने कर्तव्य को वहाँ पर निभाता है, तो वो एक सीन हम यहाँ पर भी Laal Singh Chaddha में देख सकते हैं। वहाँ पर उसका एक मित्र होता है, तो यहाँ पर भी उसका एक मित्र हमें मित्र का पात्र देखने को मिलता है। आ, और वहाँ से वापस आने के बाद में जो जिससे वो प्रेम करता था, यहाँ पर करीना कपूर ने कैरेक्टर प्ले किया है, वो उससे मना कर देती है उसके साथ विवाह करने के लिए। और उसके बाद फिर वो किस प्रकार से भागते ही जाता है, पूरी एक जर्नी पर, यात्रा पर वो निकल पड़ता है। तो लगभग सीन टू सीन रीमेक है। अब मुझे यही समझ में नहीं आता कि इस फिल्म के लिए इतना समय दिया दिया गया सच में, मतलब क्या था ऐसा, मतलब इस एक एक रीमेक आप बना रहे हैं, ऊपर से scene to scene remake, creativity के नाम पर बस हमें थोड़ा सा हिस्ट्री यहाँ पर अलग देखने को मिलेगी, बाकी तो आप बिल्कुल वही की वही सारी बातें उठाकर चिपका रहे हैं। अलग से कुछ आपने अलग सोचने का प्रयास किया हो ऐसा कहीं पर भी इस पूरे Trailer में देखने को नहीं मिलता। और ऐसी चीज़ बनाने के लिए सच में इतना समय दिया गया और इस ले, इसको लेकर इतनी हाइप बनाई जा रही है। अभी Official Trailer रिलीज़ होने से पहले काफ़ी सारे मैंने कुछ आर्टिकल्स वगैरह पढ़े कि क्रिटिक्स कैसे भावुक हो गए इसको देखकर वगैरह वगैरह, कुछ वीडियोस वगैरह भी मैंने देखे कि इस Trailer को लेकर कुछ लोग भावुक हो गए। मतलब क्या था इसमें सच में भावुक होने जैसा? सीन टू सीन रीमेक हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। Aamir Khan का जो कैरेक्टर है उसका वही पीके वाला ही वैसा ही एक कैरेक्टर वो यहाँ पर प्ले कर रहा है, और वही उसके साथ बस एक पंजाबी एक्सेंट उन्होंने अलग से जोड़ दी है।
तो कहीं पर भी भावुक होना तो बहुत दूर की बात है, इस पूरे Trailer को देखते समय कुछ अंदर फील ही नहीं हुआ, कुछ भी एक परसेंट भी कुछ फील नहीं हुआ। और सबसे महत्वपूर्ण, जब हमारे पास original film, original Forrest Gump देखने का ऑप्शन अवेलेबल है, उसे हम देख सकते हैं, तो ऐसे में कोई ये रीमेक क्यों देखेगा? और उसमें भी Aamir Khan का जो कैरेक्टर है उसे देखने की एक्साइटमेंट या उत्सुकता ये Trailer देखकर तो कम से कम मेरे अंदर नहीं जगी। और देखिए, मैंने इससे पहले भी बता कहा हुआ है कि फॉरेस्ट गंप अमेरिका की टॉप 25 बेस्ट कंजर्वेटिव फिल्मों में से एक उसे माना जाता है फॉरेस्ट गंप को। एक कंजर्वेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से या वहाँ की जो रिपब्लिकन पार्टी है या राइट विंग आइडियोलॉजी की या नेशनलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से, जो भी आप कहिए, उस दृष्टिकोण से बनाई गई वो फिल्म है। अब उसका रीमेक बनाते समय यहाँ पर किस दृष्टिकोण से भारत के इतिहास को प्रेजेंट किया जाएगा, वो तो अभी Trailer से तो उन्होंने कुछ भी ऐसा रिवील नहीं किया है कि वो कौन से कौन से इतिहास को दिखाने वाले हैं, उसको उन्होंने छुपा कर रखा, या शायद Trailer, दूसरा Trailer जब वो रिलीज़ करेंगे तब वो सब वो सब बातें शायद वो रिवील करेंगे। आ, पर जब तक पूरी फिल्म रिलीज़ नहीं होती तब तक हम ये गेस नहीं कर सकते हैं कि जो इतिहास दिखाया भी जाएगा उसे दिखाने के पीछे की मानसिकता क्या है, किस दृष्टिकोण से उस इतिहास को दिखाया जाएगा। इतिहास की तो घटनाएं दिखाने का दिखाने के कई सारे अलग-अलग तरीके होते हैं, कई सारे अलग-अलग दृष्टिकोण होते हैं, किस विचारधारा से आप प्रभावित हैं और किस दृष्टिकोण से आप दिखा रहे हैं वो तो फिल्म मेकर पर ही निर्भर करता है। तो फॉरेस्ट गंप को तो टॉप 25 बेस्ट कंजर्वेटिव फिल्मों में से एक कहा जाता है, पर अब उसका रीमेक बनाते समय किस मानसिकता से इसे बनाया गया है वो अभी तो Trailer से कुछ हमें पता नहीं चल रहा। और बात करें इस फिल्म को लेकर तो सोशल मीडिया पर जितना मैंने देखा है इस फिल्म को लेकर कोई एक्साइटमेंट मुझे अभी तक कम से कम देखने को नहीं मिली है। ज़्यादातर जो मैंने कमेंट्स पढ़े हैं वो इस फिल्म को लेकर नकारात्मक एक कमेंट्स ही मुझे ज़्यादातर देखने को मिले हैं। वैसे अभी तो काफ़ी दिन है इस फिल्म को रिलीज़ होने को, और तब तक हो सकता है कि इस फिल्म को लेकर एक सकारात्मक वातावरण बनाने का प्रयास किया जाए, पर लोगों में एक असंतोष है, इसे कोई मना नहीं कर सकता। बाकी दोस्तों, आपको ओवरऑल ये Laal Singh Chaddha का Trailer कैसा लगा मुझे आप नीचे कमेंट में अवश्य बताना। मुझे तो ओवरऑल ये बस एक सीन टू सीन रीमेक ही लग रहा है। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।